हेलो बच्चों।
हेलो बच्चों, बहुत बहुत नमस्कार, स्वागत है आपका नए लेक्चर में। आज के लेक्चर में बेटा हम जीओसी को आगे बढ़ाएंगे और स्टेबिलिटी ऑफ इंटरमीडिएट्स पढ़ने वाले हैं। आप बोलोगे सर स्टेबिलिटी तो आपने हर जगह पढ़ा रखी है, आपने इंडक्टिव इफेक्ट में भी बताई थी, हाइपर कॉन्जुगेशन में भी बताई थी, रेजोनेंस में भी बताई थी, एरोमेटिसिटी जब पढ़ी थी तब भी बताई थी, तो यहां पर दोबारा क्यों पढ़ रहे हैं? अब बेटा सारे फैक्टर मिला रहे हैं और एक दो नए फैक्टर और इंट्रोड्यूस कर रहे हैं। मतलब फाइनल स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकैटायन या फ्री रेडिकल या कार्बेनाइन जो आप चेक करोगे वो ऐसे करना है। तो आज के लेक्चर में अपन क्या कर रहे हैं, कंप्लीट सारे इफेक्ट लगाकर, सारे इफेक्ट लगाकर हम क्या करेंगे, स्टेबिलिटी को कंपेयर कराएंगे। ठीक है, सभी लोगों का वेलकम है जीओसी के अगले लेक्चर में, और कहानी शुरू होती है बेटा यहां से। ठीक है, ध्यान से देखना जरा आप, बहुत ध्यान से समझने की जरूरत है। अगर मैं आपसे बोलूं, देखो पहले आपको कुछ पॉइंट पता होने चाहिए। अगर आपको पहले से कुछ पॉइंट पता होंगे ना तो स्टेबिलिटी आप आराम से निकाल लोगे। जैसे सबसे पहला है अल्फा इफेक्ट, जिसको हम बैक बॉन्डिंग बोल रहे हैं। अब सर ये अल्फा इफेक्ट या बैक बॉन्डिंग क्या होता है, ध्यान से देखना। मेरे पास ये कार्बोकैटायन है, ठीक है, मेरे पास ये कार्बोकैटायन है, मैंने यहां पर लगा दिया बेटा हाइड्रोजन, यहां लगा दिया हाइड्रोजन, और यहां पर कोई ऐसा एलिमेंट ले लो जिसके पास क्या हो, लोन पेयर हो, जिसके पास क्या हो, लोन पेयर हो, तो ये लोन पेयर अपना किसको दे देता है, इस कार्बोकैटायन को दे देता है। मतलब ये लोन पेयर बॉन्ड पेयर में कन्वर्ट हो जाता है। ये भी एक टाइप का रेजोनेंस ही है, है ना। तो लोन पेयर बॉन्ड पेयर में कन्वर्ट होगा तो आपको कैसा दिखेगा, आपको दिखेगा ऐसा। और इससे कार्बोकैटायन का पूरा चार्ज कौन ले लेगा, दूसरा एटम जो आपने साइड में लगा रखा था, हेटेरो एटम, जिसके पास क्या था, लोन पेयर था, है ना। तो इस तरीके से आपको दिखेगा। इसका मतलब इससे तो चार्ज ही खत्म हो गया। बहुत बढ़िया, सही कह रहे हो बिल्कुल, चार्ज खत्म हो गया मतलब स्टेबिलिटी आ गई बहुत भयंकर। ठीक है, इसका मतलब क्या है, बैक बॉन्डिंग सबसे पहले रखना है। ठीक, तो अब जो आपने सारे के सारे इफेक्ट पढ़े उनमें बैक बॉन्डिंग आपको सबसे पहले रखना है। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर मैं कंपेयर कराऊं, ठीक है, एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। जैसे आपके सामने दिया है पहले नंबर पे C H two plus O H दिया है और यहां लिखा है सी एच टू प्लस और यहां सी एच थ्री लिखा है। ध्यान से देखना जरा, इसमें इस कार्बोकैटायन के पास वाले एटम के पास क्या है, लोन पेयर है, और इसके पास वाले एटम के पास लोन पेयर नहीं है। ठीक है, तो इसको तुम बोलोगे तीन अल्फा एच, क्या बोलोगे, तीन अल्फा एच, और यहां क्या बोलोगे, बीबीएस, क्या बोलोगे, BBS, back bonding stability. BBS मतलब बैक बॉन्डिंग स्टेबिलिटी। इसका मतलब ये ज्यादा होगा किससे, अल्फा एच से। ये कहानी है, ऐसे ही आपको अप्लाई करना है। ठीक है, चलो भाई पॉज करो और इसको नोट करो, फिर आगे बढ़ रहे हैं, बढ़े आगे। चलो भाई, अब देखना सारे फैक्टर मैंने यहां लिख दिए हैं, कौन कौन से? बीबीएस चेक करो सबसे पहले, फिर एरोमेटिसिटी, फिर रेजोनेंस यानी कि मेसोमेरिक, फिर हाइपर और फिर इंडक्टिव। आपको इस सीक्वेंस में चेक करना है। कभी भी सवाल आए स्टेबिलिटी ऑफ कार्बन का बेटा क्या करोगे? बीबीएस सबसे पहले चेक करोगे, है ना, ध्यान रखना। फिर एरोमेटिसिटी, फिर रेजोनेंस, फिर हाइपर, फिर इंडक्टिव। और स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकेटाइन हम जानते ही हैं क्या, plus M plus H plus I के directly minus M minus H और माइनस आई के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक। एक और फैक्टर इंट्रोड्यूस होता है यहां पर हाइब्रिडाइजेशन। जैसे अगर मेरे सामने ऐसा लिखा है, ध्यान से देखना, C H triple bond C positive, ठीक, और एक लिखा है C H two double bond C H positive, और एक लिखा है मेरे पास C H three C H two positive, ठीक है, ऐसा लिखा है। तो ये जो कार्बोकेटाइन बन रहे हैं ये किस पर बन रहे हैं? यहां पर कार्बोकेटाइन कैसे बना होगा? यहां पर कोई और एटम लगा होगा, उसके निकलने से कार्बोकेटाइन जनरेट हुआ होगा। मतलब हाइब्रिडाइजेशन यहां क्या रहा होगा? एसपी हाइब्रिडाइजेशन रहा होगा, जब एटम से आ, कोई लीविंग ग्रुप निकल रहा होगा, लीविंग ग्रुप मतलब कोई भाग रहा होगा, है ना। यहां पर हाइब्रिडाइजेशन sp2 रहा होगा, यहां हाइब्रिडाइजेशन sp3 रहा होगा। मैं इसका चेक नहीं कर रहा हूं, इस पर जुड़ा हुआ एटम मान लो ऐसा होगा CH3 CH2 और यहां लगा दिया मैंने Cl, Cl भागेगा, यहां माइनस यहां प्लस आएगा, ऐसे बन रहा है, ठीक है। तो इसमें हाइब्रिडाइजेशन क्या है, जब माइनस प्लस नहीं बना था उस टाइम पर हाइब्रिडाइजेशन इसका मैं बात कर रहा हूं, तो ये क्या है, sp3 है। तो इस sp3 कार्बन पर प्लस आ रहा है Cl निकलने के बाद, है ना। यहां sp2 कार्बन पर आ रहा होगा, यहां sp पर आ रहा होगा। और हमें यह पता है कि परसेंटेज एस कैरेक्टर बेटा क्या होता है, परसेंटेज एस कैरेक्टर जो है वो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी इसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। ध्यान से सुनना, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बेटा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है किसके, परसेंटेज एस कैरेक्टर के। अब परसेंटेज एस कैरेक्टर कैसे निकालते हैं वो सीख लो। अगर मेरे पास एसपी हाइब्रिडाइजेशन है, परसेंटेज एस निकालना है तो कैसे निकालेंगे? एस इसमें कितने हैं, एक, और टोटल ऑर्बिटल कितने हैं, दो, इंटू क्या करेंगे, हंड्रेड, क्या आ जाएगा, फिफ्टी परसेंट आ जाएगा। इस तरीके से निकालते हैं। मान लो मेरे पास sp2 है, कैसे लिखूंगा, percentage S is equal to एक एस है और टोटल तीन है, इंटू क्या, हंड्रेड, क्या आ जाएगा, thirty three point three three percent. ऐसे निकालना है बेटा, है ना। अगला देखो, परसेंटेज एस करेक्टर किस पर, sp3 पर कितना आ जाएगा, one by four into hundred, इसका मतलब ट्वेंटी फाइव परसेंट। तो किसमें एस परसेंट ज्यादा है, इसमें एस परसेंट ज्यादा है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है। अब मुझे एक बात बता दो, इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट पर पॉजिटिव चार्ज अनस्टेबल होता है, ठीक है। इलेक्ट्रोनेगेटिव पर पॉजिटिव चार्ज बेटा क्या होता है, अनस्टेबल होता है। इसका मतलब इन तीनों में स्टेबिलिटी किसकी ज्यादा, इसकी ज्यादा। ये पूरी की पूरी रामायण है इसकी, समझ रहे हो, ये पूरी की पूरी कहानी ये है, परसेंटेज एस कैरेक्टर से रिलेटेड है, ठीक। तो ये फैक्टर एक और इंट्रोड्यूस हुआ नया।
आगे बढ़ते हैं। अच्छा इसको पॉज कर लो, फिर बहुत सारे सवाल करेंगे। चलें आगे, हम्म, देख लो, चलो पॉज करो, नोट करो, मैं आगे बढ़ूँगा। ठीक, अब देखो इन सभी क्वेश्चन में बहुत सारे और हैं, ठीक है, मैं पहले कुछ क्वेश्चन कराऊँगा फिर आप ट्राई करना मेरे साथ में, ठीक। चलो भाई, सबसे पहला क्या सोचोगे? बीबीएस, फिर एरोमेटिसिटी, फिर रेजोनेंस, फिर हाइपर, फिर इंडक्टिव, ठीक है, ध्यान रखना आप। चलो भाई शुरू करेंगे। क्या इनमें कहीं बीबीएस है? कार्बोकेटाइन के एडजेसेंट पोजीशन पर, ध्यान रखना, कार्बोकेटाइन के एडजेसेंट पोजीशन पर आपके पास हेटेरो एटम होना चाहिए जिसके पास लोन पेयर हो, ठीक। चलो भाई, कहीं दिख रहा है क्या ऐसा? नहीं दिख रहा है। सेकंड फैक्टर सोचो, क्या सोचोगे बेटा? एरोमेटिसिटी। बताओ एरोमेटिसिटी दिख रही है क्या? नहीं ना, क्यों? सारे के सारे ओपन चेन है, साइकिल तो कोई है ही नहीं। तीसरा रेजोनेंस दिख रहा है क्या? नहीं दिख रहा। अगला हाइपर कॉन्जुगेशन दिख रहा है क्या? यस। कैसे? यहां पर बेटा इसके लिए ये वाला जो कार्बन है इसके पास दो अल्फा एच हैं, इसके लिए तीन यहां दो यहां, टोटल कितने? पांच अल्फा एच, तीन यहां दो यहां, इधर तीन और तीन छह अल्फा एच। तो क्या आंसर आ जाएगा? ऐसा आ जाएगा आपका आंसर। देखो अल्फा एच ज्यादा होते हैं तो कार्बोकेटाइन की स्टेबिलिटी ज्यादा होती है। अगला देखो, इसमें आ जाओ, ना तो इसमें बीबीएस लग रहा है, ना एरोमेटिसिटी लग रहा है, ना रेजोनेंस लग रहा है। अल्फा एच से देखेंगे, इधर दो अल्फा एच, इधर तीन और एक चार अल्फा एच, इधर तीन तीन छह और दो आठ अल्फा एच, ठीक है। क्या आंसर आ जाएगा? इस तरीके से आ जाएगा ऐसा। अगला बताओ, यहां भी बीबीएस नहीं लग रही, कोई ऐसा एटम नहीं दिख रहा जिसके पास लोन पेयर हो, ना तो इसमें एरोमेटिसिटी लग रही है ना रेजोनेंस, और हाइपर सीधा लगेगा। देखो जरा, एक अल्फा एच यहां, इसके लिए दो और एक तीन अल्फा एच, और इसके लिए तीन दो पांच दो सात अल्फा एच, तो ये ज्यादा इस तरीके से कंपेयर कराना है। अगला देखो, इसमें कोई हेट्रो एटम है क्या? दिख गया, ऑक्सीजन है, लोन पेयर होते हैं, तो कार्बोकेटाइन से डायरेक्टली कनेक्ट होना चाहिए हेट्रो, ठीक है। यहां डायरेक्टली कनेक्टेड नहीं है, यहां डायरेक्टली कनेक्टेड नहीं है, इधर है, तो ये अपना लोन पेयर इसको दे देगा। मतलब बेटा यहां पर क्या है? बीबीएस है। क्या है? बैक बॉन्डिंग स्टेबिलिटी यहां पर आ रही है। चलो भाई आगे बढ़ते हैं। तो ये तो बेटा सबसे ज्यादा हो गया। आप देखना, इस पॉजिटिव के लिए दो और दो चार अल्फा एच हैं, इस पॉजिटिव के लिए दो और दो चार अल्फा एच है। ना तो इसमें एरोमेटिसिटी है ना ही रेजोनेंस है। बीबीएस हो गया था, बाकी इन दोनों में ना तो एरोमेटिसिटी है ना रेजोनेंस, तो हाइपर पे चलेंगे। चार चार, दोनों में चार चार अल्फा एच, तो हाइपर भी सेम लग रहा है, तो अब इंडक्टिव पे चलना। देखो इस कार्बोकेटाइन के लिए ये ऑक्सीजन माइनस आई की तरह काम करेगा, ईथर है ना, ईथर माइनस आई होता है, इसके लिए भी माइनस आई होगा, और माइनस आई बेटा डिस्टेंस डिपेंडेंट होता है, तो प्लस के लिए माइनस वाला, माइनस आई वाला जितना दूर उतना अच्छा। इसका मतलब ये दोनों में ये ज्यादा स्टेबल, क्यों? ये ऑक्सीजन दूर लगा हुआ है, और बीबीएस तो बेटा सबसे ज्यादा स्टेबल हो गया था। समझ गए बात को? चलो भाई आगे बढ़ते हैं। यहां देखना, इससे डायरेक्टली कनेक्टेड फ्लोरीन है, तीन तीन लगे हुए हैं ना, तो एक फ्लोरीन अपना लोन पेयर इसे दे देगा, यहां पर क्लोरीन भी लोन पेयर इसे दे देगा। अब बताओ बेटा दोनों में ही बीबीएस है। देखो यहां भी बीबीएस है, ध्यान से सुनना आप बात को, है ना, यहां भी बीबीएस है और यहां भी बीबीएस है, बैक बॉन्डिंग स्टेबिलिटी। और बीबीएस बेटा बहुत अच्छा फैक्टर होता है, सबसे डोमिनेटिंग यही मान लो, ठीक है। अब अगर बीबीएस है तो मुझे एक बात बताओ, दोनों जगह बीबीएस है तो किसकी बीबी अच्छी? देखो जरा, जिसमें कंपेरेबल साइज होगा उसकी बीबी अच्छी होगी। देखना यहां कार्बन किस पीरियड में आता है? सेकंड पीरियड में। फ्लोरीन किस पीरियड में आता है? सेकंड पीरियड में। कार्बन किस पीरियड में आता है? सेकंड पीरियड में। बेटा क्लोरीन किस पीरियड में आता है? थर्ड पीरियड में आता है। तो कंपेरेबल साइज अगर होंगे एटम के तो बॉन्डिंग बड़ी अच्छी होती है, ठीक है। इसका मतलब टू पी टू पी की बॉन्डिंग अच्छी होगी कंपेरिजन टू टू पी थ्री पी, ऐसा समझ गए? मतलब ये स्टेबल है इससे। लेकिन अगर मैं ऐसा कर दूंगा, देखो जरा, अगर मैं ऐसा कर दूंगा तो अब आपके लिए बीबीएस नहीं है। क्यों? कार्बोकेटाइन से डायरेक्टली कनेक्टेड फ्लोरीन नहीं है। ये तीनों फ्लोरीन किससे कनेक्टेड है? ध्यान से देखो, ये तीनों फ्लोरीन अगर मैं बनाऊं तो बेटा वो इससे कनेक्टेड हैं। किससे कनेक्टेड है? ये इससे कनेक्टेड हैं। और यहां पर भी देखो, ये तीनों क्लोरीन इससे कनेक्टेड नहीं है, इस वाले से। ये किससे कनेक्टेड है क्लोरीन? इस वाले से। समझ रहे हो बात को? ऐसा है, दिख रहा है? हम्म, तो ये डायरेक्टली कनेक्टेड नहीं है, तो अब यहां पर क्या चलेगा? माइनस आई। तो फ्लोरीन का माइनस आई क्या होता है? Minus I of fluorine is greater than chlorine. और minus I of fluorine is greater than chlorine मतलब माइनस वाला तो बेटा गंदी बात होती है कार्बोकेटाइन के लिए, है ना। इसका मतलब इन दोनों में कौन ज्यादा? ये ज्यादा स्टेबल है, ठीक है, ये वाला ज्यादा स्टेबल है। क्यों? क्योंकि फ्लोरीन का माइनस आई ज्यादा है ना। यहां तो बैक बॉन्डिंग थी बेटा, यहां बैक बॉन्डिंग थी, यहां बैक बॉन्डिंग नहीं है। यहां इंडक्टिव से चलना पड़ेगा तुम्हें ना, तो इसमें बैक बॉन्डिंग है ना एरोमेटिसिटी है ना रेजोनेंस है ना हाइपर सोचेंगे, सीधे इंडक्टिव सोचेंगे, ठीक है, ऐसे चलना है। क्लियर समझ में आया? अरे बहुत सवाल हैं, इतने सवाल लाया हूं कि मजा आ जाएगा। चलें आगे, पॉज करके नोट कर लेना, ठीक है। चलो भाई अगला सवाल देखना, इसमें आ जाओ जरा बेटा। यहां पर तीन तीन बेंजीन रिंग का रेजोनेंस है, कोई बैक बॉन्डिंग जैसी चीज नहीं है ना। यहां तीन रिंग का रेजोनेंस, थ्री बेंजीन रिंग का रेजोनेंस। यहां कितनी बेंजीन रिंग है? दो बेंजीन रिंग का रेजोनेंस। यहां बेटा कितनी है? एक बेंजीन रिंग का रेजोनेंस, मतलब तीन वाला सबसे ज्यादा, फिर दो वाला, फिर एक वाला। क्यों? जितना ज्यादा रेजोनेंस उतनी ज्यादा स्टेबिलिटी, समझ गए? चलो भाई आगे आओ। ये बेटा बहुत बेहतरीन सवाल है, ये वाला क्वेश्चन इतना मस्त है कि मजा आ जाएगा। देखो आप ध्यान से देखना जरा, बहुत ध्यान से। सबसे पहले क्या सोचेंगे? बैक बॉन्डिंग सोचेंगे, कहीं नहीं दिख रही। क्यों? कार्बोकेटाइन के एडजेसेंट पर होना चाहिए, मतलब कार्बोकेटाइन से डायरेक्टली कनेक्टेड ऑक्सीजन होना चाहिए था, यहाँ कार्बोकेटाइन से कनेक्टेड नहीं है, ठीक। दूसरा एरोमेटिसिटी हो ही नहीं सकती, ओपन चेन है। तीसरा रेजोनेंस, अब ध्यान देना, कई लोग क्या करते हैं, पॉजिटिव सिंगल डबल, कौन सा पॉजिटिव सिंगल डबल, इसको रेजोनेंस मानते हैं। अब ध्यान रखना बेटा, यहां पर बहुत इंपॉर्टेंट है। कभी अगर तुम्हें ऐसा सिस्टम दिया जाए, कैसा?
ऐसा सिस्टम दिया जाए, कार्बोकेटाइन है और यहाँ ऑक्सीजन आ रहा है उसके साथ कॉन्जुगेशन में, तो कई लोग ऐसे पढ़ते हैं प्लस सिंगल डबल और रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ऐसे बनाने लगते हैं कि bond pair is converted to bond pair. ध्यान से देखना, इस तरीके से रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर इसका बनाने लगते हैं बेटा। तो ये क्या है, हाईली अनस्टेबल हो जाता है। क्यों? ऑक्सीजन पर पॉजिटिव आ रहा है, हाईली अनस्टेबल। क्या है बेटा? हाईली अनस्टेबल है ये। क्या है? हाईली अनस्टेबल है। तो ऐसा नहीं करना, मतलब इसको आप रेजोनेंस नहीं मानोगे, इसको आप रेजोनेंस नहीं मानोगे, हाईली अनस्टेबल है तो ऐसा नहीं करने का, ध्यान रखना इस बात को। तो ये रेजोनेंस नहीं मानेंगे, ठीक है। यहां भी रेजोनेंस नहीं मानेंगे, यहां तो हो ही नहीं रहा, मतलब यहां आपको सामने से ही देख के लग रहा है ना कि रेजोनेंस हो ही नहीं सकता, प्लस सिंगल सिंगल आ रहा है। तो अब चलोगे आप हाइपर पे, बताओ यहां कितने हाइपर हैं बोलो। इस कार्बोकेटाइन के तीन और दो पांच अल्फा एच, भाई यहां तीन होंगे यहां दो होंगे। इस कार्बोकेटाइन के लिए बेटा दो अल्फा एच, कोई रेजोनेंस नहीं मानना इसको, प्लस सिंगल डबल, अगर ऑक्सीजन आ रहा है तो रेजोनेंस नहीं होता, ध्यान रखना। इसमें जीरो अल्फा एच, तो बेटा अल्फा एच से आंसर कर देना, ये आ जाएगा फाइनल। बहुत अच्छा सवाल है ये, बहुत प्यारा सवाल है, समझ गए। इस तरीके से चलना है आपको, बहुत बढ़िया सवाल है, ध्यान रखो, लोग गलती करते हैं, इसको रेजोनेंस मानने लगते हैं, ठीक है, तो गलत हो जाएगा फिर आपका, ठीक। तो ये हाईली अनस्टेबल बन जाता है। आगे बढ़ो, यहां जाओ, देखो यहां पूरी की पूरी एक रिंग का रेजोनेंस, ये पूरी वन रिंग का रेजोनेंस है, ठीक है। यहां पर प्लस सिंगल डबल ओनली, ठीक है, यहां मतलब plus single double single double, यहां प्लस सिंगल डबल ओनली। देखो इसमें रेजोनेंस ज्यादा है इससे, इसमें तो झमाझम घूम जाएगा, क्यों? Positive single double single double चलता जाएगा, घूमता जाएगा, है ना। तो इसका ज्यादा स्टेबिलिटी, फिर ये वाला, फिर ये वाला, क्यों? यहां पर वन रिंग का रेजोनेंस है, यहां पर बोल सकते हो दो कॉन्जुगेशन मिल रहे हैं, ठीक है, और यहां बोल सकते हो एक कॉन्जुगेशन मिल रहा है, ठीक है। ऐसे देख के आप बता सकते हो इस तरीके से, समझे बात को क्या चल रहा है? बहुत बढ़िया। अगला सवाल करके बताओ। देखो इस वाले के लिए मैं बात करूंगा, कोई बैक बॉन्डिंग नहीं, एरोमेटिसिटी चेक कर सकते हो एक बार को, क्यों? क्योंकि ये क्या है, साइक्लिक है। तो चलो शुरू करते हैं। ये नॉन एरोमेटिक है, क्यों? ये हाइब्रिडाइजेशन sp3 आ रहा है ना, और कॉन्जुगेशन पूरा नहीं है, है ना। यहां ये नॉन एरोमेटिक है और ये एंटी एरोमेटिक है। अब मुझे एक बात बताओ, एंटी एरोमेटिक सबसे पीछे फेंक दो, ठीक है भाई। अब इन दोनों में कैसे डिसाइड करोगे? एरोमेटिसिटी से नहीं कर पाओगे, क्यों? दोनों नॉन एरोमेटिक है। अब रेजोनेंस पे चलोगे, प्लस सिंगल डबल क्या है? रेजोनेंस है, इसको तो कॉन्जुगेशन बोलते हो, इसको नहीं बोलते लेकिन इसको तो बोलते हो ना। तो प्लस सिंगल डबल कॉन्जुगेशन है, यहां कॉन्जुगेशन नहीं है, तो यहां रेजोनेंस है और यहां नो रेजोनेंस, कोई रेजोनेंस नहीं है। तो आपको पता है रेजोनेंस ज्यादा अच्छा होता है कंपेरिजन टू नो रेजोनेंस, है ना। समझ गए बात को? इस तरीके से अप्लाई करना। देखो बेटा फैक्टर पता होंगे ना तो क्वेश्चन आराम से बना लोगे आप, है ना। फैक्टर आपको पता होने चाहिए, ठीक। पॉज कर लो, नोट कर लो। चलो भाई आगे बढ़ते हैं, बहुत सवाल हैं, आपको सीख जाओगे, बस देखते जाओ, है ना। आ जाओ जरा इसमें। पहला फैक्टर बीबीएस है क्या? बीबीएस कोई हेट्रो एलिमेंट ऐसा डायरेक्टली कनेक्टेड है क्या कार्बोकेटाइन से जिसके पास लोन पेयर हो? नहीं है। एरोमेटिसिटी है क्या? रिंग ही नहीं है ना। तीसरा रेजोनेंस, रेजोनेंस चेक कर लेते हैं। देखो Plus single double, yes resonance है, plus single double, yes resonance है। यहां plus single single, no resonance, resonance नहीं है। अब देखना जरा आप ध्यान से, बहुत ध्यान से, प्लस सिंगल डबल रेजोनेंस था, इसके लिए तीन अल्फा एच इस तरफ, ये वाले, ये sp3 हाइब्रिडाइज है ना, तीन अल्फा एच, इसके लिए जीरो अल्फा एच। अब देखो जरा, पहली बात तो नो रेजोनेंस वाला सबसे पीछे, अब ये दोनों रेजोनेंस थे तो उसमें भी ये जीत गया, क्यों? तीन अल्फा एच है इसके पास, हाइपर बढ़ोगे ना आगे, रेजोनेंस अगर सेम है तो हाइपर पे चलोगे। अगला बताओ, कार्बोकेटायन के पास में, बताना जरा, कार्बोकेटायन के पास में कोई हेट्रो एलिमेंट है क्या? दिख गया मुझे, देखो ये कार्बोकेटायन और ये हेट्रो एलिमेंट डायरेक्टली कनेक्टेड जिसके पास लोन पेयर है, ये अपना लोन पेयर इसे दे देगा, मतलब B B S back bonding stability. यहां नो बी बी एस, क्यों? कार्बोकेटायन दूर खिसक गया, बी बी एस वाला ज्यादा होता है। बात समझ में आ रही क्या कह रहा हूं? बहुत बढ़िया। चलो भाई, इसके लिए देखना जरा, पॉजिटिव लगा हुआ है यहां पर और नीचे C S three, C two H five, C H, M E two और सी एम ई थ्री लगे हुए हैं। अब ध्यान सुनना, जब कभी भी यहां पर प्लस हो, देखो इस जगह, जब कभी भी यहां पर प्लस हो, इसको बोलते हैं बेंजाइलिक कैटायन। क्या बोलते हैं बेटा? बेंजाइलिक, मतलब रिंग के बाहर वाले कार्बन पर प्लस है, तो ये प्लस बेटा कॉन्जुगेशन करके यहां पर ले आओ इसको पैरा पे, इसका कॉन्जुगेशन करा के कहां ले आओ? पैरा पे। मतलब तुम्हें क्या करना है, इस पॉजिटिव का रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाकर पैरा पर लाना है और अब चेक करना है कितने अल्फा एच हैं। क्यों? क्योंकि अल्काइल ग्रुप है, हाइपर कॉन्जुगेशन से होगा। तो यहां तीन अल्फा एच हैं इस कार्बोकेटायन के लिए, इसके लिए यहां कितने? दो अल्फा एच, यहां कितना? वन अल्फा एच, और यहां कितना? जीरो अल्फा एच। तो अब आप साफ साफ समझ गए हो क्या करना है, ऐसा, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूं इस प्लस को तुम पैरा पे कैसे लाओगे। देखो इस प्लस के लिए मैं ऐसा लिख सकता हूं क्या? देखना, ऐसे ही बता देता हूं आपको रफ में, है ना, कैसे, ध्यान से देखो, इसको कैसे लाओगे तुम पैरा पे। प्लस सिंगल डबल, देखो प्लस सिंगल डबल, ये ये यहां जाएगा तो यहां प्लस आएगा, फिर प्लस सिंगल डबल ये यहां जाएगा तो यहां प्लस आएगा, ऐसे, समझ रहे हो? तो इस तरीके से आप ला सकते हो। हटा देता हूं अभी मैं इसको, समझ रहे हो बात को? अगला देखो, इसमें आना जरा बेटा, इसके रेस्पेक्ट में यहां पर ये ग्रुप मेटा पे लगे हैं और मेटा पर एम काम नहीं करता, एच काम नहीं करता मेटा पर, ठीक है, ध्यान रखना, मेटा पर एम और एच काम नहीं करते, तो सिर्फ इंडक्टिव से चलोगे, इसका प्लस आई, इसका भी प्लस आई, इसका भी प्लस आई और इसका भी प्लस आई, और इन चारों में प्लस आई किसका ज्यादा, जिसमें नंबर ऑफ कार्बन ज्यादा होते हैं, इंडक्टिव बढ़ता जाता है, और प्लस आई होना अच्छी बात होती है कार्बोकेटायन के लिए। तो तुम यहां पर क्या करोगे, <clears throat> ये जो अल्काइल ग्रुप है ना, इसका एम इफेक्ट या एच इफेक्ट नहीं ले पाओगे, क्यों? मेटा पे लगे हैं, मैंने बताया था मेटा पर एम काम नहीं करता और ये अल्काइल ग्रुप का एम होता है ड्यू टू एच, तो एच भी काम नहीं करेगा, है ना। तो पैरा पर तो देखो हमने अल्फा एच से किया, मेटा पर अल्फा एच से नहीं किया, ध्यान से भैया, कहां जा रहे हो? इधर है, इधर इधर इधर। मेटा पर एम और एच काम नहीं करता, तो इसके लिए आप अल्फा एच नहीं लोगे, क्या लोगे इसके लिए? इंडक्टिव लोगे ओनली। कब? जब मेटा पर ग्रुप लगे हो। बहुत ध्यान से करना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं इस टाइप के, है ना। चलें आगे, चलो भाई इसको पॉज कर लो और नोट कर लो आराम से, बहुत क्वेश्चन है। चलो इधर आ जाओ, ध्यान से देखना। अगर रिंग के बाहर कार्बन पर प्लस है तब तो आप एम इफेक्ट वगैरह के बारे में सोचते हो, जैसे ये देखो अभी पीछे किया है जो, रिंग के बाहर एक कार्बन लगा है और उस पर प्लस है, रिंग के बाहर कार्बन लगा उस पर प्लस है, ठीक है, तब तो तुम क्या करते हो, तब तो तुम ये देखते हो कि अगर ग्रुप ऑर्थो और पैरा पे तो एम सोचना है, ठीक है। लेकिन अगर रिंग वाले कार्बन पर ही प्लस है तो कोई मेटा वेटा, कोई मेजो मेजो नहीं, मेसोमेरिक इफेक्ट नहीं सोचना। क्या बोला मैंने? रिंग वाले कार्बन पर ही प्लस है तो रेजोनेंस या मेसोमेरिक होगा ही नहीं ना, रेजोनेंस करेगा ही नहीं कार्बोकेटाइन, पागल हो गया। अरे यार हद है, देखो कैसी हरकतें करते देखो। अगर मैं ऐसा बोलूं, देखो जरा, तो क्या ये पॉजिटिव रेजोनेंस करेगा? भाई डबल बॉन्डेड पर प्लस है, ये डबल बॉन्डेड वाले कार्बन पर प्लस है, रेजोनेंस नहीं करेगा, ठीक है। तो यहां कोई रेजोनेंस नहीं होता, तो सिर्फ इंडक्टिव सोचना है। कब? रिंग पर ही प्लस लगा हो तो रेजोनेंस नहीं सोचते, इंडक्टिव सोचते हैं। तो इसके लिए क्या सोचोगे? इंडक्टिव क्या है? माइनस आई। ये क्या है? माइनस आई। ये क्या है? माइनस आई। यहां तो कोई माइनस नहीं लगा है, इसका मतलब बेटा ये सबसे ज्यादा होगा, क्योंकि माइनस से अच्छा है कि कुछ ना हो कार्बोकेटाइन के लिए, है ना। और माइनस आई में क्या होता है? कार्बोकेटाइन से माइनस आई जितना दूर उतना अच्छा। क्या बोला मैंने? कार्बोकेटाइन से माइनस आई बेटा जितना दूर उतना अच्छा, इसका मतलब ये आएगा बेटा आंसर। देखो यहां इंडक्टिव माइनस आई पास जाता जा रहा है इस तरफ, इसका मतलब स्टेबिलिटी इस तरफ ज्यादा होगी, समझ गए? सिमिलर अप्लाई करो आप इसमें, ट्राई करो जरा, आना चाहिए। ये क्या लगा है? कुछ नहीं लिखा होता है तो यहां पर क्या होता है? कार्बन, जिसको मिथाइल बोलते हैं, मिथाइल लगा। मिथाइल क्या होता है? प्लस आई। सोचो जरा इसके लिए, फटाफट से पॉज करो, ट्राई करो, करते जाओ मेरे साथ में, सब सिखा देंगे आपको, बस ध्यान से देखते जाओ, है ना, बहुत ध्यान से देखते जाओ। बहुत सारे लोग ये नहीं पढ़ाएंगे आपको, दो तीन क्वेश्चन करा देते हैं बस हो गया काम, फिर कहते हैं हम ही बेस्ट हैं। <laughs> ठीक है, आ जाओ जरा फिफ्टीन वाले में देखना। अगर रिंग वाले कार्बन, ध्यान सुनो, रिंग वाले कार्बन पर ही प्लस होगा तो क्या होगा? रिंग वाले कार्बन पर ही प्लस होगा तो रेजोनेंस वगैरह कुछ नहीं सोचना। इसका क्या आएगा? ओनली प्लस आई। इस वाला ये भी मिथाइल है, ओनली प्लस आई, ये भी मिथाइल है, ओनली प्लस आई, और ये तो न्यूट्रल है, कोई प्लस आई नहीं लगा। इसका मतलब ये बेकार होगा और ये सारे अच्छे होंगे। अब बताना जरा, कार्बोकेटाइन के लिए प्लस आई अच्छी बात होती है? प्लस आई अच्छी बात होती है कार्बोकेटाइन के लिए, मतलब प्लस आई जितना पास लगा होगा उतना अच्छा होगा, तो आंसर आपका ये हो जाएगा। बहुत बढ़िया चीज है भाई, बहुत बढ़िया, देखते जाओ बस, है ना। अगला बताना जरा, इसमें देखो, देखो जरा कौन सा ज्यादा होना चाहिए, कौन सा ज्यादा होना चाहिए बोलो। यहां देखना जरा, प्लस सिंगल डबल और फिर ऑक्सीजन लगाए, यहां प्लस के पाओ भाई साहब, देखो प्लस के पास में क्या है, लोन पेयर, तो ये क्या करेगा, बीबीएस, ठीक है, ये क्या करेगा, बीबीएस, यही करेगा। अब ध्यान से सुनना, इस वाले प्लस के पास में ओ नहीं है, लेकिन आफ्टर रेजोनेंस, अच्छा सवाल है ये, स्टार लगा लो, लेकिन बेटा आफ्टर रेजोनेंस ये क्या करेगा, यहां प्लस ले आएगा ऐसा, और आफ्टर रेजोनेंस जब प्लस लाएगा तो ये ऑक्सीजन अपना लोन पेयर देकर बीबीएस ले आएगा, मतलब बीबीएस दोनों में है। किसकी बीबी अच्छी है, इस वाले की बीबी अच्छी है। पूछो क्यों, पूछो क्यों, क्योंकि ये ऑक्सीजन का लोन पेयर इसको जब देने जाएगा तो ये बोलेगा हम बारात में आए हैं क्या, हमें क्यों नहीं दे रहे हो। इसका मतलब ये ऑक्सीजन का लोन पेयर, ध्यान से देखना, ये ऑक्सीजन का लोन पेयर इधर भी कॉन्जुगेशन करना चाहेगा, इसका मतलब ये लोन पेयर इधर भी कर रहा है, इधर भी कर रहा है, मतलब इफेक्टिवनेस इसकी कम हो गई ना इस तरफ करने की, जबकि यहां पर पॉजिटिव रेजोनेंस करके जब आएगा तो ये बस इसको ही दे रहा है, इधर कोई कॉन्जुगेशन नहीं लगा। बात समझना ध्यान से, बहुत बढ़िया सवाल है ये। यहां आपको डायरेक्ट देखने में बीबी लग रही थी, यहां बीबी नहीं लग रही थी, लेकिन आफ्टर रेजोनेंस बीबी आ रही है, आफ्टर रेजोनेंस बीबी आ रही तो बीबी मानेंगे, है ना, ऐसा नहीं कि सर इसमें तो सीधे ही आ रही है, इसमें टाइम लग रहा है, ऐसा नहीं होता, टाइम वाइम नहीं होता कुछ, है ना। तो जब ये रेजोनेंस करके यहां प्लस ले आएगा तो ऑक्सीजन अपना लोन पेयर देकर बीबीएस ले आएगा, और ये परफेक्ट इसी को दे रहा है। यहां पर क्या है, इसको इधर भी जाना है इधर भी जाना है, तो इफेक्टिवनेस तो कम हो गई ना, ऐसा होता है। चलो भाई आगे बढ़े, अगला सवाल देखना। यहां देखो ऑक्सीजन के पास लोन पेयर दे देगा, क्या है यहां बीबीएस, यहां ऑक्सीजन के पास लोन पेयर है लेकिन एडजेसेंट पे कार्बोकैटायन नहीं है, तो नो बीबी, तो इसकी बीबी है और इसकी बीबी नहीं है, जिसकी बीबी होती है वो स्टेबल होता है, ठीक है, ध्यान रखना, ये बात सही है ना, जिसकी बीबी होती है वो स्टेबल होता है। हाँ चलो भाई सेवनटीन हो गए, आगे बढ़े, पॉज कर लेना इसको, ट्राई कर लेना। आ जाओ बेटा इधर आना जरा, इधर आ, इधर आ, इधर इधर, ये कर, ये वाला <laughs> देखो ये जो पॉजिटिव है इसके एडजेसेंट पर बेटा नाइट्रोजन के पास लोन पेयर है, ये दे देगा, यहां ऑक्सीजन के पास लोन पेयर है, ये भी दे देगा। देखो बीवी दोनों की है, देखो जरा, नाइट्रोजन के पास लोन पेयर ये भी देगा, ऑक्सीजन के पास लोन पेयर ये भी देगा। किसकी बीवी अच्छी है, अब देखना जरा ध्यान से, ये कार्बोकैटायन है ना, मतलब कार्बन है, कार्बन के पास क्या आता है, नाइट्रोजन आता है, इसके एडजेसेंट पे क्या आता है, ऑक्सीजन आता है, यही होता है। तो कार्बोकैटायन को कौन आसानी से अपना लोन पेयर दे देगा, ये दे देगा।
कंपैरिजन टू दिस। क्यों? क्योंकि कार्बन और नाइट्रोजन आसपास हैं, पड़ोसी हैं। कार्बन का एडजेसेंट वाला पड़ोसी जो है नाइट्रोजन है, नाइट्रोजन से का पड़ोसी ऑक्सीजन है, कार्बन का पड़ोसी ऑक्सीजन नहीं है। तो बॉन्डिंग किसकी अच्छी होगी? जो पड़ोसी होंगे उसकी बॉन्डिंग अच्छी होगी। ये तो इसके थोड़ा दूर है, इसका मतलब ये ज्यादा स्टेबल है इससे। बीबी तो देखो दोनों की है, इसकी भी बीबी और इसकी भी बीबी, लेकिन किसकी बीबी अच्छी? जो एडजेसेंट में है, ठीक है। अगला बताना जरा, C H three plus, C D three plus, C D three plus. बेटा प्लस आई मैंने आपको बताया था, प्लस आई पावर किसकी ज्यादा होती है? ट्रिटियम होता है, फिर ड्यूटेरियम होता है, फिर हाइड्रोजन होता है। तो प्लस आई तो कार्बोकेटाइन के लिए अच्छी बात है ना बेटा, प्लस आई कार्बोकेटाइन के लिए बहुत ही प्यारी बात है, बहुत ही अच्छी बात है, समझ गए? चलो भाई आगे बढ़ो, अगला करना जरा। अब देखना जरा ध्यान से, यहां तो मैंने इंडक्टिव से किया, यहां इंडक्टिव से पहले हाइपर कॉन्जुगेशन लग जाएगा। क्यों? कार्बोकेटाइन के अल्फा एच है ना, यहां कितने? नाइन अल्फा एच है, यहां कितने हैं? नाइन अल्फा डी है, यहां कितने हैं? नाइन अल्फा टी है। अब कैसे करोगे बेटा? यहां पर होगा बॉन्ड एनर्जी से। क्यों? आपको यह पता है कि बॉन्ड एनर्जी सी एच की क्या होती है? कम, फिर सी डी की और फिर सी टी की। मतलब अगर आपके सामने कभी आइसोटोप आ जाए तो ये ध्यान रखना, जिसका मास नंबर ज्यादा होता है उसका बॉन्ड अच्छा होता है। ध्यान रखना, जिसका मास नंबर ज्यादा उसका बॉन्ड अच्छा, जिसका मास नंबर ज्यादा उसका बॉन्ड अच्छा, ध्यान रखना। अब किसका बॉन्ड अच्छा है? इसका, तो बॉन्ड एनर्जी इसकी ज्यादा है, इसका मतलब ये आसानी से नहीं टूटना चाहेगा। और कार्बोकेटाइन के जब हाइपर कॉन्जुगेटिव स्ट्रक्चर बनाते हैं तो अल्फा से एच डी या टी निकलेगा, इसका मतलब कौन आसानी से टूटेगा? सी एच, मतलब ये ज्यादा स्टेबल बना देगा। मींस आंसर इसका ये है, जिसकी बॉन्ड एनर्जी कम होगी उसकी स्टेबिलिटी ज्यादा होगी, है ना। अल्फा एच डी और टी में जिसकी बॉन्ड एनर्जी कम उसकी स्टेबिलिटी ज्यादा, सीधा सा फंडा है। क्यों? जब हाइपर कॉन्जुगेटिव स्ट्रक्चर बनाते हो बेटा तो बॉन्ड ब्रेक करते हो कि नहीं करते हो? करते हो ना, यही होता है इसमें, ठीक है। चलो भाई आगे बढ़े। अब आ जाओ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट। कितने सारे, कितने क्वेश्चन कर लिए अपन ने? ओ भाई साहब बीस क्वेश्चन कर लिए, क्या बात है। कोई कराएगा कार्बोकेटाइन में इतने क्वेश्चन आपको? आ जाओ जरा थोड़े से पॉइंट पढ़ लो इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट। क्या अगर मेरे पास बेटा सी एच थ्री प्लस लिखा है और एक ऐसा लिखा है, इस कार्बोकेटाइन को लोकलाइज बोलते हैं क्योंकि कहीं जा नहीं रहा रेजोनेंस में। इधर देखो प्लस सिंगल डबल, ये क्या कर रहा है? कॉन्जुगेशन कर रहा है। कॉन्जुगेशन कर रहा है तो क्या बना लेगा? ऐसा बना लेगा, bond pair is converted to bond pair. मतलब इसको क्या बोलोगे? डीलोकलाइज्ड। इसको क्या बोलोगे? लोकलाइज कार्बोकेटाइन। क्या होता है? एसपी टू, डीलोकलाइज भी एसपी टू, चाहे ये हो चाहे ये हो, एसपी टू। ट्राइगोनल प्लेनर दोनों ही ट्राइगोनल प्लेनर। वैकेंट ऑर्बिटल होता है, यस दोनों में ही होता है, इसमें भी होता है और इसमें भी वैकेंट ऑर्बिटल होता है, ठीक है।
चलो भाई आगे, लुईस एसिड है। लुईस एसिड क्या होते हैं बेटा? लुईस एसिड क्या होते हैं? लोन पेयर को लेने वाले, लोन पेयर को लेने वाले लुईस एसिड होते हैं। तो इसका मतलब लोन पेयर लेने के लिए ऐसी जगह भी तो होना चाहिए जहां रख पाए। लोन पेयर आ रहा है दौड़ते हुए, हमारे पास खाली जगह होनी चाहिए ना, मतलब खाली ऑर्बिटल होना चाहिए। होता है इसके पास, देखो तीन बॉन्ड बना रहा है, छह इलेक्ट्रॉन है, लुईस के अकॉर्डिंग आठ होने चाहिए थे, दो इलेक्ट्रॉन की कमी है, मतलब एक ऑर्बिटल खाली है, सीधी सी बात है ना। तो वैकेंट ऑर्बिटल है, लुईस एसिड है। क्या ये डायामैग्नेटिक है? सारे इलेक्ट्रॉन पेयर्ड हैं तो डायामैग्नेटिक होगा। क्या बोला मैंने? सारे इलेक्ट्रॉन पेयर्ड हैं तो डायामैग्नेटिक होगा, बिल्कुल होगा। क्यों? सारे बॉन्ड पेयर हैं, कोई भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है यहां पर। मैग्नेटिक मोमेंट, एमएम मतलब मैग्नेटिक मोमेंट, डायामैग्नेटिक स्पीसी का मैग्नेटिक मोमेंट क्या होता है बेटा? जीरो होता है, जीरो होता है। क्यों? अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होती ही नहीं है। और मैग्नेटिक मोमेंट तुम्हारा निकलता है under root N into N plus two से, ठीक है, ऐसा है। ये देखो ये लिखा है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है ही नहीं डायामैग्नेटिक में, ठीक। लिख दूं यहाँ एन जीरो होता है, समझ गए बात को? ये कहानी है इसकी। अब चलते हैं बेटा स्टेबिलिटी ऑफ कार्बेनाइन पर, ध्यान से देखना। जैसे हमने कार्बोकेटायन में सोचे थे वही फैक्टर कार्बेनाइन में लगाने हैं, बस यहां पर पहला इफेक्ट जो था उससे थोड़ा सा अलग है। क्या? ध्यान से देखना बेटा, वहां भी बीबीएस था, अल्फा इफेक्ट था, यहां भी बीबीएस है, अल्फा इफेक्ट है। कैसे? कार्ब एनायन के एडजेसेंट पर ऐसा एटम हो जिसके पास लोन पेयर हो, सॉरी लोन पेयर नहीं, वैकेंट ऑर्बिटल, लोन पेयर नहीं होना चाहिए, वैकेंट ऑर्बिटल होना चाहिए। कार्ब एनायन के एडजेसेंट पर डायरेक्टली कनेक्टेड क्या होना चाहिए बेटा? ऐसा एटम होना चाहिए जिसके पास वैकेंट ऑर्बिटल हो। कार्ब एनायन के एडजेसेंट पर ऐसा एटम होना चाहिए जिसके पास क्या हो? वैकेंट ऑर्बिटल हो। वैकेंट कौन सा? D orbital. अब ये कैसे पता चलेगा वैकेंट डी है? एटॉमिक नंबर, ध्यान से सुनना, एटॉमिक नंबर थर्टीन से लेकर सेवनटीन तक और इनके नीचे आने वाले सभी एलिमेंट में वैकेंट ऑर्बिटल होता है, मतलब एल्यूमिनियम से लेकर क्लोरीन तक और इसके नीचे वाले, ठीक है। अब देखना ये क्या करता है, ये अपना लोन पेयर बॉन्ड पेयर में कन्वर्ट कर देता है। तो क्या होता है, इसके पास, इसके पास चार्ज खत्म हो जाता है, यहां चार्ज आ जाता है। मतलब बीबीएस से क्या हुआ, बीबीएस से चार्ज ही खत्म हो गया, तो सबसे ज्यादा स्टेबल क्राइटेरिया होता है। समझ गए दोनों की बीबी में क्या फर्क है? कार्बोकेटायन की बीबी में क्या होता है, कोई हेटेरो एलिमेंट आकर लोन पेयर देता है। कार्बेनाइन की बीबी में क्या होता है, कार्बेनाइन का लोन पेयर किसी दूसरे एलिमेंट के वैकेंट ऑर्बिटल को देता है, ठीक है। ये कहानी है। जैसे अगर मैं एग्जाम्पल के तौर पर आपसे कंपेयर करवाऊं, ध्यान से देखना, C H two minus क्या ओ एच और सी एच टू माइनस क्या एस एच, बताओ। कार्ब एनायन से, ध्यान से सुनना, कार्ब एनायन से डायरेक्टली कनेक्टेड एटम, कार्ब एनायन से डायरेक्टली कनेक्टेड एटम क्या है? ऑक्सीजन। यहां क्या है? सल्फर। इसके पास वैकेंट डी ऑर्बिटल है, क्यों? एटॉमिक नंबर 16 होता है, 17 के पहले आता है। क्या बात कर रहे हो, 17 के पहले आता है ना, 16 सही है। तो क्या होता है यहां पर, ये कार्बेनाइन अपना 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 लोन पेयर दे देता है, किसमें कन्वर्ट कर देता है? बॉन्ड पेयर में कन्वर्ट कर देता है, है ना। तो लोन पेयर बॉन्ड पेयर में कन्वर्ट होगा, इसका मतलब बीबी है इसके पास, तो बीबीएस है। इसके पास नो बीबी, क्यों? ऑक्सीजन के पास वैकेंट ऑर्बिटल होते ही नहीं है, डी ऑर्बिटल, क्योंकि सेकंड पीरियड का है। सेकंड पीरियड के एलिमेंट के पास वैकेंट डी ऑर्बिटल नहीं होते, ध्यान रखना, है ना। तो ये कहानी है, इसके पास बैक बॉन्डिंग स्टेबिलिटी रहती है। आगे बढ़े, समझ लो ये सारी चीजें। देखो ये सब चीजें आपको अगर नहीं पता होंगी ना भाई साहब, 101% मैं श्योर हूं कि एग्जाम में क्वेश्चन गलत कराओगे, बिल्कुल कराओगे, क्योंकि इस टाइप के सवाल जेई में आ चुके हैं बैक बॉन्डिंग स्टेबिलिटी से रिलेटेड, तो ये आपको पता होना चाहिए, है ना। चलें आगे, नोट कर लो अच्छे से, चलें, चलो भाई। फैक्टर देखो क्या, बीबीएस लगाना है, क्या लगाना है? बीबीएस, फेर एरोमेटिसिटी फेर, मेसोमेरिक फेर, हाइपर फेर, इंडक्टिव, ऐसे सोचना है आपको। और हमें ये पता है कि कार्बेनाइन की स्टेबिलिटी इनके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, जितने नेगेटिव है सबके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। क्यों? इलेक्ट्रॉन खींचेंगे, कार्बेनाइन पे चार्ज कम करेंगे, स्टेबिलिटी बढ़ाएंगे। ये वाले क्या करेंगे? उल्टा काम कर देंगे, इलेक्ट्रॉन देंगे, बेचारे के पास बहुत सारे इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, मतलब स्टेबिलिटी कम हो जाएगी, है ना। चलें आगे, नोट कर लो अच्छे से ये फैक्टर सोचना है। अगला देखना, एक और आ गया हाइब्रिडाइजेशन, जैसे वहां था वैसे यहां है, ठीक है। ध्यान से देखो, अगर बेटा मैं ऐसा लिखता हूं, ध्यान से देखना, ऐसा लिखता हूं बेटा, इसमें क्या लिखता हूं बेटा, ऐसा लिखता हूं बेटा, ये लिख दो, यहां मैं लिख रहा हूं ऐसे। अब आप बताओ मुझे, ध्यान से बताना, ध्यान से बताना, इधर sp हाइब्रिडाइज्ड कार्बन पर एनायन बन रहा है, यहां sp2 हाइब्रिडाइज्ड कार्बन रहा होगा, उसके बाद एनायन बना होगा, और यहां sp3 हाइब्रिडाइज रहा होगा। एस करेक्टर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, मतलब इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा, फिर ये, फिर ये। और बेटा इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट पर नेगेटिव चार्ज स्टेबल होता है, मतलब ये आंसर आएगा। पहले क्या था, प्लस था तो पलट गया था, यहां माइनस आ गया, ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलें आगे, चलो भाई कंपेयर स्टेबिलिटी, आ जाओ जरा। सबसे पहले क्या सोचना है, बीबीएस। देखो यहां नेगेटिव है, सल्फर के पास क्या होता है, वैकेंट ऑर्बिटल होता है। इसका मतलब ये लोन पेयर इसके साथ ऑर्बिटल के साथ क्या करता है, एक तरीके से बॉन्डिंग कर लेता है, मतलब बॉन्ड बन जाता है। तो इसके पास क्या है, बीबीएस।
क्या है बीवीएस। इधर इसके पास कोई वैकेंट ऑर्बिटल नहीं, नो बीवीएस। बीवीएस से क्या होता है, स्टेबिलिटी बढ़ जाती है, समझे बात को। सल्फर के पास वैकेंट ऑर्बिटल है तो लोन पेयर उसके वैकेंट ऑर्बिटल में दे देगा, जिसको हम ऐसे दिखाते हैं कि उसने बॉन्ड बना लिया है, ठीक। अगला बताना, अगर ध्यान सुनना, अगर बेंजीन रिंग पर ही चार्ज है, ध्यान से, अगर बेंजीन रिंग पर ही चार्ज है तो बेटा मेसोमेरिक नाम की कोई चीज नहीं होती। बेंजीन पर एक कार्बन लगाओ, उस पर चार्ज लगाओ तो मेसोमेरिक होता है। बेंजीन पर ही चार्ज है तो कोई मेसोमेरिक नहीं, ओनली इंडक्टिव से करेंगे। और बेंजीन पर ही नेगेटिव है तो ये क्या लगाएगा, माइनस आई। ईथर है ना, ईथर माइनस आई होता है। ये क्या लगाएगा, माइनस आई। ये क्या लगाएगा, माइनस आई। अब मुझे आप एक बात बताओ, बहुत ध्यान से बताना, इंडक्टिव इफेक्ट डिस्टेंस डिपेंडेंट होता है, माइनस आई जितना पास उतना अच्छा, माइनस आई जितना पास उतना अच्छा, किसके लिए, कार्बेनाइन के लिए। अच्छी बात होती है माइनस आई लगा रहना, समझ रहे हो। आगे बढ़े, चलो भाई अगला बताना। कार्बेनाइन बेंजीन रिंग पर ही है, इसका मतलब, चलो पहले ट्राई करो आप लोग, करो तो मजा आएगा, सही आना चाहिए आंसर। चलो कितने देर से पढ़ रहे हो, करो ट्राई करो, आंसर एकदम सही आना चाहिए आपका। <clears throat> करें देखना, ये जो माइनस चार्ज है इसके लिए ये क्या है, मिथाइल है ना, मिथाइल क्या होता है, प्लस आई। मिथाइल क्या होता है बेटा, प्लस आई। ठीक है भाई, इधर आ जाओ, ये क्या है, प्लस आई। ये क्या है, प्लस आई। अब देखना जरा, माइनस लगा है, कार्बेनाइन लगा है, नेगेटिव चार्ज अगर है तो प्लस आई बहुत गंदी बात है, प्लस आई बहुत गंदी बात है। जितना दूर लगा हो उतना अच्छा है, जितना दूर लगा हो उतना अच्छा है। ऐसे चलना है आपको, नहीं कर पाओगे एग्जाम में क्वेश्चन, क्या बात कर रहे हो यार, कितना आसान है, बस लोग पढ़ाते नहीं है आपको, है ना। इधर आ जाओ जरा, ये negative single double, negative single double, resonance आ रहा है, यहां भी रेजोनेंस, यहां कोई रेजोनेंस नहीं, लेकिन एक चीज और छोड़ दी आपने, एरोमेटिसिटी। सबसे पहले बीबी देखनी है, बीबी है कि नहीं है, बीबी देखनी, बीबी है कि नहीं है, ठीक है। अगला फिर क्या देखना है, एरोमेटिसिटी। चलो शुरू करते हैं। यहां पर बेटा ये एरोमेटिक हो गया, क्यों, दो दो चार दो छह पाई इलेक्ट्रॉन, ये नॉन एरोमेटिक है, ये नॉन एरोमेटिक है। एरोमेटिक ज्यादा स्टेबल होता है। अब यहां नॉन एरोमेटिक लेकिन नेगेटिव सिंगल डबल रेजोनेंस है, देखो नेगेटिव सिंगल डबल रेजोनेंस है, यहां कोई रेजोनेंस नहीं है। इसका मतलब नॉन एरोमेटिक के अलावा यहां जो डोमिनेटिंग फैक्टर आएगा अगला रेजोनेंस आएगा। सीक्वेंस आप ध्यान रखोगे मजा आ जाएगा भाई, सीक्वेंस ध्यान रखना बस, ठीक है। चलो भाई पॉज करना, आगे बढ़ेंगे फिर। पॉज करो, नोट करो, नोट साथ में करते जाना है ना।
चलो अगला देखना, यहां देखो, बहुत ध्यान से देखो, देखो यहां पर Cl के पास बेटा वैकेंट ऑर्बिटल होगा, यहां F के पास नहीं होगा, तो ये अपना लोन पेयर इसको दे देगा, ठीक है। इसका मतलब क्या होगा, इसकी बीबी बन गई, बीवीएस है, यहां बीवीएस नहीं है, क्यों? फ्लोरीन के पास वैकेंट डी नहीं होता, ध्यान रखना। सेकंड पीरियड का हर वो एलिमेंट वैकेंट डी नहीं रखता, कोई भी एलिमेंट हो सेकंड पीरियड का, सेकंड पीरियड में डी नहीं होता बेटा, टू डी एग्जिस्ट ही नहीं करता, तो कहां से होगा, है ना, समझना बात को। अब बीवीएस है मतलब ये ज्यादा स्टेबल है। इसका मतलब एक सवाल अब आपके सामने आ गया, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है ये। क्या क्वेश्चन होता है देखना ध्यान से। एसिडिक स्ट्रेंथ, क्या एसिडिक स्ट्रेंथ किसकी? C H C L three की ज्यादा होती किससे? सी एच एफ थ्री से। Chloroform is more acidic than fluoroform. क्या बोला मैंने? Chloroform is more acidic than fluoroform. क्यों? क्योंकि अगर मैं यहां से H प्लस को उड़ा दूंगा तो एनायन बनेगा ये वाला, यहां से उड़ाऊंगा एनायन बनेगा ये वाला। कौन सा एनायन ज्यादा स्टेबल है? ये वाला, मतलब इसने आसानी से H निकाल दिया होगा। क्या ये बात सही है? फिर सुन लो, इसने आसानी से H निकाल दिया होगा। सही बात है ना? हाँ, बहुत बढ़िया। तो ये अच्छा एसिड है। अगला सवाल ट्राई करो, एक बार ट्राई करो मेरे साथ, करो, शुरू करो। सबसे पहले बीबीएस सोचो, सोचो मेरे साथ सोचते जाओ, क्या इसमें बीबी है? कोई ऐसा हेट्रो एलिमेंट दिख रहा है जिसके पास वैकेंट ऑर्बिटल है? हेट्रो एलिमेंट कोई है ही नहीं यहां पर, सारे ही कार्बन है, बीबी नहीं होगी। अगला एरोमेटिसिटी सोचो, रिंग है, ये भी रिंग है, ये भी रिंग है। एरोमेटिसिटी सोचोगे तीनों ही नॉन एरोमेटिक हैं। क्यों? कॉन्जुगेशन नहीं आ रहा कहां पे? जैसे यहां, यहां इतना तो कॉन्जुगेशन है, आगे पूरा कॉन्जुगेशन नहीं है, क्योंकि यहां ये वाले कार्बन कॉन्जुगेशन में नहीं आ रहे हैं, इस तरफ वाले। इस वाले में इधर तो है, इधर तो है, लेकिन ये कार्बन काउंट नहीं हो रहा कॉन्जुगेशन में। इस वाले में ये कार्बन काउंट नहीं हो रहा कॉन्जुगेशन में। आगे बढ़ो, रेजोनेंस देखना, नेगेटिव सिंगल डबल, मैं क्या लिखूंगा? नेगेटिव सिंगल डबल मतलब एक रेजोनेंस या एक कॉन्जुगेशन। यहां देखना, negative single double, negative single double, दो रेजोनेंस या दो कॉन्जुगेशन। यहां देखना, negative single double single double, यहां दो रेजोनेंस या दो कॉन्जुगेशन। अब इसमें भी दो हैं, इसमें भी दो हैं, अब कैसे करोगे? अब तो फंस गए बेटा, रिवाइज करके नहीं आए हो, रिवाइज जरूर किया करो लेक्चर, क्योंकि ऑर्गेनिक इंटरकनेक्टेड है, ध्यान रखना, रिवाइज रिवीजन चलता रहना चाहिए। रिवीजन नहीं करोगे सब निकल जाएगा ऊपर से, रिवीजन करते रहो। मैंने आपको बताया था क्या, एक्सटेंडेड कॉन्जुगेशन ज्यादा अच्छा है क्रॉस कॉन्जुगेशन से। देखो जरा यहां पर क्या हो रहा है, यहां हो रहा है negative single double single double, देखो ये एक्सटेंडेड कॉन्जुगेशन है। यहां क्या हो रहा है, negative single double negative single double, cross conjugation है। ध्यान रखना क्या है ये बेटा, एक्सटेंडेड कंजुगेशन।
ये क्या है बेटा? क्रॉस कंजुगेशन, क्रॉस कंजुगेशन मतलब एक्सटेंडेड वाला ज्यादा अच्छा होता है कंपैरिजन टू क्रॉस। तो दो रेजोनेंस, दो रेजोनेंस तो आगे आ गए, एक रेजोनेंस पीछे आ गया। अब दो रेजोनेंस वालों में एक्सटेंडेड और क्रॉस का फंडा है, समझे? बहुत बढ़िया। अगला सवाल आपके सामने लिखा है, फटाफट आंसर कर दो, दोनों करो, सेवेंथ वाला भी करो और एट्थ वाला भी करो। करो, ट्राई करो मेरे साथ जल्दी से। बताओ जरा पीएच, पीएच मतलब क्या होता है? बेंजीन रिंग। कितनी बेंजीन रिंग लगी हुई है जल्दी बोलो, कितनी लगी हुई है? तीन, तीन रिंग है ना। तो यहाँ बेटा कितनी रिंग का रेजोनेंस है? तीन रिंग का। यहां कितनी का? दो रिंग का। यहां कितनी का? एक रिंग का। बस हो गया काम, क्या बात कर रहे हो, खत्म। तो तीन का रेजोनेंस, फिर दो का, फिर एक का। तीन रिंग का रेजोनेंस बहुत अच्छी चीज होती है, है ना। अगला बताओ, नेगेटिव कोई रेजोनेंस नहीं, नेगेटिव सिंगल डबल एक रेजोनेंस, ठीक है, नो रेजोनेंस। यहां पर वन रेजोनेंस, ना तो इसमें बीबीएस था ना इसमें एरोमेटिसिटी थी, तो सीधे रेजोनेंस से चल गए। रेजोनेंस से चलोगे तो आंसर ये आएगा एक रेजोनेंस, ठीक है, समझे बात को? क्या बात है, बहुत ही बढ़िया। आगे बढ़े, अगला सवाल कर लो भाई, क्वेश्चन मेरे साथ करते जाओ। अगला क्वेश्चन आपके सामने लिखा है, क्या सोचोगे? सबसे पहले सर हम बीबीएस सोचते हैं, है ना। चलो भाई, क्या कोई हेटेरो एलिमेंट दिख रहा है? नहीं दिख रहा, सारे कार्बन है। चलो बीबीएस हो गई। अगला क्या होगा? एरोमेटिसिटी। चलो भाई चेक करते हैं। ये बेटा तुम्हारा एंटी एरोमेटिक है, चार पाई इलेक्ट्रॉन है ना, ये तुम्हारा नॉन एरोमेटिक है। खत्म, यही कहानी खत्म हो गई, आगे जाना ही नहीं है बेटा। एंटी एरोमेटिक वाले कम स्टेबल होते हैं कंपेरिजन टू एरोमेटिक, नहीं समझे बेटा? एंटी एरोमेटिक कम होते हैं, एरोमेटिक वाले ज्यादा, और फिर नॉन एरोमेटिक बीच में आता है, है ना। अगला बताना जरा इसमें, अरे बता दो जल्दी से। सबसे पहला बीबीएस, इसके पास में नाइट्रोजन लगा है, हेटेरो एलिमेंट है ना, नाइट्रोजन लगा है, नाइट्रोजन सेकंड पीरियड में आता है, सेकंड पीरियड में डी नहीं होते है ना। इसके पास में फास्फोरस लगा है, ओ भाई फास्फोरस थर्ड पीरियड का है, डी होंगे इसमें, है ना, तो वैकेंट डी आएगा इसमें। इसका मतलब ये अपना लोन पेयर इसको देकर स्टेबल हो जाएगा, मींस ये क्या है इसमें बी बी एस, यहां नो बी बी एस। समझे बात क्या सिखा रहा हूं? बहुत बढ़िया। आगे के सवाल ट्राई करोगे? करो जरा, ट्राई करो, देखते हैं ग्यारहवां वाला कर पाते हो कि नहीं। ट्राई करो, मजा आ जाएगा। ग्यारह और बारह दोनों ट्राई करना, पॉज करो और ट्राई करो, कैसे ध्यान से देखो। कर लिया ट्राई? आगे बढ़ूं? चलो भाई देखना, यहां रेजोनेंस है, यहां भी रेजोनेंस है और यहां भी रेजोनेंस है, कोई बीवी वगैरह नहीं थी, कोई एरोमेटिसिटी नहीं थी। अब ध्यान सुनना, इसका जब रेजोनेंस होगा, lone pair is converted to bond pair, bond pair is converted to lone pair, यही होगा। यहां lone pair is converted to bond pair, bond pair is converted to lone pair, lone pair is converted to bond pair, bond pair is converted to lone pair, ऐसे ही होगा। अब देखना जरा, जब तुम ये बनाओगे, ध्यान से देखना, जब तुम इसका स्ट्रक्चर रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाओगे, एक काम करता हूं ये रेजोनेंस वाला ऊपर लिख लेता हूं, है ना, यहां लिख लेता हूं रेजो रेजो रेजो, ठीक है। इसका जब मैं रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाने जाऊंगा बेटा, इसका ऐसा दिखेगा, ऐसा ऐसा, कैसा, ऐसा, कैसा दिखेगा, ऐसा, ठीक है। अब देखो इस वाले में कैफा होगा, ऐफा होगा, यहां माइनस और यहां डबल। इस वाले में क्या होगा, ऐसा होगा, ऐसा नहीं, नहीं, ऐसा नहीं, ऐसा नहीं, ऐसा नहीं, ये आपका यहां गया ऐफा और ऐफा, देखना। अब मुझे एक बात बताओ, मुझे एक बात बताओ, नेगेटिव चार्ज, ध्यान सुनना, नेगेटिव चार्ज इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट पे स्टेबल होता है कब? जब हम लेफ्ट टू राइट जाते हैं। Top to bottom size criteria होता है, left to right electronegativity criteria होता है, ध्यान रखना। लेफ्ट टू राइट जा रहे हो, कार्बन पहले आता है, फिर नाइट्रोजन, फिर ऑक्सीजन। किसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा होती है बेटा? ऑक्सीजन की। इसका मतलब ये ज्यादा स्टेबल है, ये ज्यादा स्टेबल है इससे, इसका मतलब ये वाला कार्बेनाइन ज्यादा स्टेबल होगा इससे। देखो ऑक्सीजन क्या है, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है, उस पर नेगेटिव स्टेबल रहेगा, इसका मतलब ये कार्बेनाइन स्टेबल है। फिर नाइट्रोजन पे नेगेटिव होता है, फिर कार्बन पे नेगेटिव होता है, सिंपल है। अगला सवाल बताना ट्वेल्थ नंबर का, बताओ ये नेगेटिव है, क्या बीबीएस है? बीबीएस नेगेटिव है, ये ऑक्सीजन बीबीएस नहीं है, यहां मिलेगी बीबी। देखो जरा, ये नेगेटिव है, ध्यान से सुनना, इसके पास वैकेंट ऑर्बिटल मिलेगा, सल्फर है, थर्ड पीरियड में आता महाराज, थर्ड पीरियड वालों के पास वैकेंट डी होता है, ठीक। यहां देखो ये नेगेटिव यहां भी रेजोनेंस कर सकता है और यहां भी कर सकता है, मतलब अवेलेबिलिटी दोनों जगह है, किसकी? वैकेंट डी की, है ना, यहां भी है और यहां भी है, तो इसकी दो बीवी, भाई इसकी दो बीवी हैं, इसकी एक ही बीवी है, दो बीवी तो बहुत अच्छी बात होती है, है ना। <laughs> दो, दो बीवी हैं, दो बीवी मतलब बहुत बढ़िया, दो बीवी हैं, दो, बहुत बढ़िया है ना। क्या आएगा आंसर? ये आएगा आंसर, समझ गए बात को कि नहीं? बहुत बढ़िया, चलो भाई आगे बढ़े, आगे बढ़े, पॉज करके नोट कर लेना। कार्ब एनायन के इंपॉर्टेंट पॉइंट, इंपॉर्टेंट पॉइंट में क्या लिखा है देखना जरा।
ये क्या है? लोकलाइज कार्बेनाइन है। ये क्या है? लोकेलाइज्ड कार्बेनाइन। ये क्या है? जब तुम इसका रेजोनेंस कराओगे तो ऐसा पाओगे। क्या बोलते हो इसको? डीलोकेलाइज्ड। क्या बोलते हो? डी लोकेलाइज्ड। क्या बोलते हो? डीलोकेलाइज्ड, ऐसा बोलते हो। ठीक है भाई। लोकेलाइज कार्बेनाइन मतलब लोन पेयर इसी के पास रहेगा। तीन बॉन्ड पेयर, एक लोन पेयर, हाइब्रिडाइजेशन sp3, sp3 मतलब ट्राइगोनल पिरामिडल होगा। लोन पेयर है तो लुईस बेस की तरह काम करेगा। लोन पेयर डोनर होते हैं Lewis base, lone pair acceptor होते हैं लुईस एसिड। सीधा सीधा है ना। डायामैग्नेटिक है क्योंकि सारे ही पेयर हैं, और मैग्नेटिक मोमेंट क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा इसका। क्यों? सारे ही पेयर हैं, अनपेयर इलेक्ट्रॉन है ही नहीं। इधर देखना जरा, इधर इसका जो लोन पेयर है, यहां लोन पेयर होगा ना, वो बॉन्ड पेयर में कन्वर्ट हो रहा है। इसका मतलब इसके लिए सिर्फ तीन सिग्मा काउंट होंगे। लोन पेयर तो बेटा पाई बनाने चला गया कॉन्जुगेशन में। sp2 को क्या बोलते हो? ट्राइगोनल प्लेनर बोलते हो उसकी ज्योमेट्री। लुईस बेस ये भी है, डायमैग्नेटिक ये भी है, मैग्नेटिक मोमेंट जीरो इसका है। मतलब इधर ये तीनों पॉइंट कॉपी पेस्ट करने हैं। समझ गए कहानी? चलो भाई, तो ये कहानी थी। देखो ध्यान सुनना, कार्बोकेटायन चाहे लोकलाइज हो चाहे डीलोकलाइज हो, सारी प्रॉपर्टी सेम। कार्बेनायन अगर लोकलाइज है तो ये प्रॉपर्टी, डीलोकलाइज है तो ये प्रॉपर्टी। समझ गए? ऐसा करना होता है। चलो भाई आगे बढ़े। अगला है बेटा stability of free radical. Free radical में अलग फैक्टर होते हैं। कार्बोकेटाइन कार्बेनाइन में देखो, कार्बोकेटाइन कार्बेनाइन में क्या कहते हैं, ध्यान से सुनना। कार्बोकेटाइन में बेटा क्या था? कार्बोकेटाइन में क्या था? BBS, aromaticity, resonance, hyper inductive, ये थे, और एक हाइब्रिडाइजेशन का फैक्टर था। कार्बेनाइन में भी सेम ऐसी था, BBS, aromaticity, resonance, hyper inductive और एक हाइब्रिडाइजेशन था। यहां बेटा कुछ फैक्टर नहीं है। क्या? यहां बीबीएस नहीं है, यहां एरोमेटिसिटी नहीं है, यहां क्या है? सीधा रेजोनेंस, मेसोमेरिक मतलब रेजोनेंस, सीधा मेसोमेरिक, फिर हाइपर, फिर इंडक्टिव, बस ये सोचना है, ठीक है। और हम ये जानते हैं कि स्टेबिलिटी प्लस वाले अगर होंगे तो ज्यादा होगी। क्यों? फ्री रेडिकल की स्टेबिलिटी बेटा कार्बोकेटाइन के सिमिलर होती है, फ्री रेडिकल की कार्बोकेटाइन के सिमिलर होती है। क्यों? क्योंकि यहां भी डेफिशिएंसी होती है इलेक्ट्रॉन की, इलेक्ट्रॉन चाहिए इसको, तो प्लस वाले इफेक्ट सपोर्ट करते हैं और माइनस वाले सपोर्ट नहीं करते हैं, ठीक। हाइब्रिडाइजेशन का फैक्टर यहां भी आता है, देखो सेम जैसा कार्बोकेटाइन में था वही वाला है, जैसा कार्बोकेटाइन में था सेम वही है। क्यों? इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी क्रिएट हो रही है, कहां पर? इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट पर, एस कैरेक्टर की वजह से, है ना। तो सेम कार्बोकेटाइन का कॉपी पेस्ट, पॉजिटिव हटा के बस रेडिकल लगा दो, ठीक है। चलें आगे।
बेटा आप सवाल शुरू हो जाओ, सेम फैक्टर लगाने हैं जो अभी मैंने लिखे। क्या? मेसोमेरिक, हाइपर, इंडक्टिव। सोचो सबसे पहले मेसोमेरिक, फिर हाइपर, फिर inductive. M H I, M H I, M H I, M H I, सोचो। चलो भाई शुरू हो जाओ, ध्यान से देखना बेटा। ये रेडिकल दिख रहा है, रेडिकल, इस रेडिकल के लिए ध्यान से देखना, इस रेडिकल के लिए ये पूरा का पूरा रिंग का रेजोनेंस, तो एक रिंग का, पूरी रिंग का रेजोनेंस, पूरी रिंग का, ठीक है। यहां radical single double one resonance या वन कॉन्जुगेशन, वन कॉन्जुगेशन ऐसा लिखो। अरे बेटा ई क्यों आ गया, वन कॉन्जुगेशन, ठीक है। अब मुझे एक बात बताओ, ध्यान से देखना, इस वाले के लिए देखो डबल बॉन्ड पर ही रेडिकल है। ओ भाई डबल बॉन्ड पर ही रेडिकल है, हाईली अनस्टेबल। क्यों? इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट पर तुम डेफिशिएंसी क्रिएट कर रहे हो, है ना, तो हाईली अनस्टेबल है ये। ये क्या है बेटा, डबल बॉन्ड पर ही रेडिकल है, हाईली अनस्टेबल है, डबल बॉन्ड पर रेडिकल अनस्टेबल है, इसका मतलब ये तो पीछे आएगा, ये कॉन्जुगेशन और ये पूरी रिंग का कॉन्जुगेशन तो ये आगे आएगा। बेटा बेंजीन रिंग पूरी है, घूम जाएगा रेडिकल, एकदम घूम जाएगा radical, single double single double single double. कैसे देखो, ये मैं यहां पे बना के बता रहा हूं रफ में, देखो मेरे पास बेटा यहां रेडिकल है, तो कैसे घूम जाएगा ये radical, single double single double single double, ऐसा घूम जाएगा, है ना, समझ रहे हो। तो ये बहुत भयंकर इसमें कॉन्जुगेशन होता है। अगला बताना जरा, पहले सोचोगे एम, फिर सोचोगे एच, फिर सोचोगे आई। चलो भाई बताओ, radical single double, radical single double, दो कॉन्जुगेशन, ऐसे लिख सकते हो आप, है ना। इधर रेडिकल सिंगल डबल एक कॉन्जुगेशन, यहां नो कॉन्जुगेशन, खत्म कहानी। पहले ये फिर ये, सिंपल। अगला सवाल आपके लिए लिखा है, बताओ। पहले मेसोमेरिक सोचना, फिर हाइपर सोचना, फिर इंडक्टिव सोचना, आंसर आ जाएगा। सोचो क्या इसमें रेजोनेंस है? नहीं है, बहुत बढ़िया। क्या इसमें हाइपर लगेगा? यस लगेगा। कैसे? इस रेडिकल के लिए ये कार्बन, ये कार्बन और ये कार्बन, ठीक है, ये तीन कार्बन हैं। मैं यहां से ये पॉइंट हटा देता हूं ताकि आपको यह ना लगे कि यहीं रेडिकल बना दिया, ठीक है। ये तीन कार्बन है, यहां दो है, यहां एक है। चलो भाई बताना बेटा, यहां तीन होंगे, यहां तीन होंगे और यहां तीन होंगे, क्या? हाइड्रोजन, मतलब नाइन अल्फा एच, क्लियर। यहां तीन होंगे और यहां तीन होंगे, मतलब सिक्स अल्फा एच, ठीक। इसके लिए यहां तीन होंगे, मतलब तीन अल्फा एच। बात समझ में आई आपके? क्या बात कर रहे हो, अरे गजब यार। ये ये।
क्लियर? ऐसे करना है, बहुत आसान है, अल्फा एच लगाना है। अगला बताना जरा, सबसे पहले मेसोमेरिक, सोचो रेडिकल सिंगल डबल एक कॉन्जुगेशन, यहां नो कॉन्जुगेशन, बेटा रेजोनेंस ही नहीं है, मतलब ये आंसर आएगा रेडिकल सिंगल डबल एक कॉन्जुगेशन, उधर नो कॉन्जुगेशन। क्या बात है, ठीक। चलो भाई आगे बढ़ेंगे, बढ़ो बढ़ो आगे बढ़ते जाओ। आ, एक और सवाल रेडिकल से रिलेटेड बेटा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है ये <laughs> बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही ज्यादा, कितना ज्यादा, बहुत ज्यादा, कितना ज्यादा, बहुत ज्यादा, ठीक। चलो भाई शुरू हो जाओ, बताना जरा, इसको मैं बताऊंगा, ये आप लोगों को सही करना है, ठीक है। यहां से मैं ये रेडिकल वाले हटा देता हूं, ठीक, ऐसे है ये क्वेश्चन, ऐसे। इसको मैं बताऊंगा, ये वाला आपको करना है, इसको मैं बताऊंगा, <laughs> ये वाला आपको करना है, ठीक। जब कभी भी आपसे ये बॉन्ड एनर्जी वाली चीजें पूछ ले, क्या बॉन्ड एनर्जी, तो इसके पीछे क्या लॉजिक है, मैं आपको लॉजिक समझाता हूं, फिर उसके बाद मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। पहले इसका लॉजिक समझ लो, ठीक, ध्यान से देखना जरा, ये हटा देता हूं अभी, लॉजिक समझना है ना। देखो ये ऐसे लिख देता हूं मैं, bond energy comparison, bond energy comparison देखना जरा ध्यान से। मेरे पास अगर ऐसा लिखा है, ध्यान से देखना, और ऐसा लिखा है, कॉन्सेप्ट समझ लो, फिर आप आसानी से क्वेश्चन बना सकते हो, ठीक। और आपसे बोला गया है कि, कि इस बॉन्ड को ब्रेक करने में x kilo calorie per mole energy दी गई है और इसको ब्रेक करने में y kilo calorie per mole दी गई है, तो कंपेयर कराना x और y, ठीक है। X and y are energies in kilo calorie, X and y are energies, मतलब बॉन्ड एनर्जीज हैं ये इन किलो कैलोरी, ठीक है। यहां कोई डेटा वगैरह की बात नहीं करते, बस आपको ऐसे ही बोल देते हैं कि एक्स और वाई। अब आपको कंपेयर कराना है, क्या करोगे, इस बॉन्ड को बेटा फ्री रेडिकली तोड़ोगे, ध्यान से सुनना, इस बॉन्ड को कैसे तोड़ोगे, फ्री रेडिकली, ऐसे।
कैसे तोड़ोगे? ऐसे बीच से तोड़ दिया, दिख रहा है? हम्म, इसको भी तुम फ्री रेडिकली तोड़ोगे। अगर तुम इसको फ्री रेडिकली तोड़ोगे तो ये क्या दिखेगा देखना। अगर तुमने फ्री रेडिकली तोड़ा तो बेटा ऐसा दिखेगा, समझना बात को, ये रेडिकल। अगर तुमने इसको फ्री रेडिकली तोड़ा, मतलब बीच से तोड़ा, तो फ्री रेडिकल बनेगा ना, तो ऐसा दिखेगा, देखना बेटा ऐसा दिखेगा। तो इसको तोड़ा ऐसा रेडिकल, इसको तोड़ा ऐसा रेडिकल, कौन सा रेडिकल ज्यादा स्टेबल है देखना। यहां नो रेजोनेंस, यहां वन कॉन्जुगेशन मतलब रेजोनेंस, ठीक है, रेजोनेंस है यहां पर, क्यों? वन कॉन्जुगेशन मिल रहा है, समझ रहे हो बात को? ऐसा मतलब ये वाला ज्यादा स्टेबल है, किससे? इससे। अब ध्यान सुनना, ध्यान से, ध्यान से, ध्यान से सुनना, बहुत ध्यान से। ये ज्यादा स्टेबल है, इसका मतलब बॉन्ड ब्रेक करने में कम एनर्जी दी गई होगी, बॉन्ड ब्रेक करने में कम एनर्जी लगी होगी। अगर एनर्जी कम लगी होगी तो सीधा ऑर्डर लिख लो, क्या? एक्स ज्यादा है और वाई कम है, एक्स ज्यादा है और वाई कम है, खत्म हो गई कहानी। एक्स ज्यादा है और वाई कम है, बॉन्ड एनर्जी। इसका मतलब मैंने क्या कंपेयर कराया, स्टेबिलिटी का उल्टा होता है बॉन्ड एनर्जी। मतलब, मतलब आगे भविष्य में आप ऐसे करोगे क्या, bond energy inversely proportional to stability of carbon free radical. In future आप ऐसे करोगे क्वेश्चन, ठीक है, समझ में आई बात? मतलब कार, कार्बन फ्री रेडिकल की स्टेबिलिटी चेक कर लो, अगर स्टेबिलिटी कम तो एनर्जी ज्यादा, ऐसा है, स्टेबिलिटी ज्यादा तो एनर्जी कम। ये कॉन्सेप्ट है और यही कॉन्सेप्ट आपको इन दो सवालों में लगाना है। एक मैं करके बता रहा हूं, दूसरा आप करेंगे। देखो इसमें आपको बॉन्ड एनर्जी ए, बी और सी कंपेयर करानी है, ध्यान से देखना। इसमें आपको ए बी सी कंपेयर करानी है। तो मैं क्या कर रहा हूं, ध्यान से देखो, मैं इस बॉन्ड को तोड़ रहा हूं, किसको? इस वाले बॉन्ड को तोड़ रहा हूं, तो कैसा दिखेगा देखना। मैं इस बॉन्ड को फ्री रेडिकली ऐसे तोड़ूंगा, है ना, तो आपको ऐसा दिखेगा, ठीक है, ये टूट गया, ऐसा दिखेगा, यहां एच है, यहां एच है, ऐसा दिखेगा। इसको तोड़ा मैंने फ्री रेडिकली, बीच से तोड़ा, तो आपको ऐसा दिखेगा सेकंड रेडिकल बी वाला। इसको तोड़ा मैंने फ्री रेडिकली तो आपको कैसा दिखेगा, सी वाला, ऐसा दिखेगा। देखते जाओ ध्यान से, है ना। अब मुझे आप बता दो कौन सा रेडिकल ज्यादा स्टेबल है बेटा, कौन सा रेडिकल ज्यादा स्टेबल है? देखो इस वाले के, ध्यान से देखना, इस वाले के एक अल्फा एच, इस वाले के तीन दो पांच दो सात अल्फा एच, इस वाले के दो और एक तीन अल्फा एच, ठीक है। अगर मैं स्टेबिलिटी की बात करूं, स्टेबिलिटी, स्टेबिलिटी किस वाले की ज्यादा? स्टेबिलिटी इस वाले की, बीच वाले की, मतलब बी वाले की ज्यादा, ठीक है, इसकी स्टेबिलिटी सात है, फिर सी वाले की और फिर ए वाले की। बी की स्टेबिलिटी ज्यादा, फिर सी, फिर ए। इसका मतलब बॉन्ड एनर्जी किसकी ज्यादा? बी वाला कम, फिर सी और फिर ए। ये आंसर आएगा आपका फाइनल। बेटा स्टेबिलिटी कंपेयर करा लो, उसका उल्टा लिख देना, आंसर आ जाएगा, खुश रहो। इधर आ जाओ, इसका बताना, ट्राई करो जरा, पॉज करो और ट्राई करो, अच्छा लगेगा आपको। पॉज करो और ट्राई करो, मजा आ जाएगा। समझ रहे हो ना सारी चीजें? देखो स्टेबिलिटी ऑफ इंटरमीडिएट में कार्बोकेटाइन, कार्बेनाइन, फ्री रेडिकल बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं। सभी टाइप के केसेस मैंने आपको यहां पर कवर करा दिए। चलो भाई शुरू करें। <clears throat> देखना, तोड़ें, क्या बोलते तोड़ें? अरे आ जाओ तोड़ते हैं। देखो इसको तोड़ा, इसको तोड़ा, इसको तोड़ा, ध्यान से देखना, तीनों को तोड़ा मैंने। एक्स वाले को तोड़ा तो ऐसा दिखेगा, देखो यहां पर ये मिथाइल लगा हुआ है ऑलरेडी, है ना, ऐसा दिखेगा। वाई वाले को तोड़ा तो ऐसा दिखेगा, देखो वाई वाले को तोड़ा तो ऐसा दिखेगा। जेड वाले को तोड़ा, किसको? जेड वाले को तोड़ा तो ऐसा दिखेगा, देखना जेड वाले को तोड़ा तो ऐसा दिखेगा, बहुत आराम से देख लो। एक्स वाले को तोड़ा तो ये रेडिकल, वाई वाले को तोड़ा तो ये रेडिकल, जेड वाले को तोड़ा तो ये रेडिकल, यही बन रहा है। अब स्टेबिलिटी कंपेयर कराएंगे, इसके लिए एक रेजोनेंस मतलब एक कॉन्जुगेशन, ठीक। ये तो डबल बॉन्ड पर रेडिकल है बेटा, डबल बॉन्ड पर हाईली अनस्टेबल, डबल बॉन्ड पर हाईली अनस्टेबल। इसके लिए एक कॉन्जुगेशन, देखो रेडिकल सिंगल डबल इधर। तो बेटा इसके लिए भी एक कॉन्जुगेशन था, इसके लिए भी एक कॉन्जुगेशन है, लेकिन इस वाले में और एक्स्ट्रा क्या है, दो अल्फा एच है। sp3 hybrid hybridise carbon के एच लेते हो, एच तो यहां भी है, ये वाले अल्फा एच में काउंट नहीं होते, बताया था मैंने हाइपर कॉन्जुगेशन में। तो इसके साथ और क्या एक्स्ट्रा चीज है, यहां पर दो अल्फा एच, ठीक। यहां देखो इधर इधर, इसके लिए तीन और दो पांच अल्फा एच और आ गए एक्स्ट्रा, पांच अल्फा एच और एक्स्ट्रा आ गए। कौन ज्यादा स्टेबल है बताओ? ये कौन सा था, एक्स वाला था तुम्हारा, ये वाई वाला, ये जेड वाला। आ जाओ इधर स्टेबिलिटी लिख लेते हैं।
अगर मैं स्टेबिलिटी लिखूंगा, ध्यान से देखना, स्टेबिलिटी, ध्यान से देखना, स्टेबिलिटी लिखूंगा तो किसकी ज्यादा? जेड वाले की ज्यादा, जेड वाले की ज्यादा, फिर एक्स वाले की और फिर वाई वाले की। तो बॉन्ड एनर्जी का ऑर्डर क्या आएगा? जेड की कम, फिर एक्स और फिर वाई। पलट दोगे, स्टेबिलिटी का उल्टा होता है बेटा, स्टेबिलिटी का उल्टा होता है बॉन्ड एनर्जी। समझ गए बात को? ठीक है, ये जेड वाला आपको दिख रहा है कि नहीं सही से? हाँ दिख रहा है। इस वाले को थोड़ा सा सही लिख देता हूं क्योंकि आपके पास नोट्स पहुंचेंगे तो आपको अच्छा लगेगा देखने में। ये बेटा जेड है और अपन ने ये तोड़ा था ऐसे, बीच से तोड़ा था ये, ठीक है। इधर ये वाई वाला भी थोड़ा सही कर लेते हैं। इधर क्या है आपका, बीच से बॉन्ड तोड़ा और इसकी एनर्जी कितनी लिखी थी अपन ने, वाई, ठीक है। तो ये कहानी थी बेटा, सारी चीजें हमने समझ ली। एक बार फिर से देख लो आप, बहुत सारी चीजें आज हमने कवर करी। कार्बोकेटायन की स्टेबिलिटी, कार्बेनाइन की स्टेबिलिटी, देखो स्टेबिलिटी ऑफ इंटरमीडिएट से शुरू किया, स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकेटायन, ये फैक्टर ध्यान रखना। अगर ये फैक्टर बेटा तुम्हें याद है ना, मजा आ जाएगा, मतलब एकदम धुआंधार, ठीक है। क्वेश्चन बना ले जाओगे सारे, ठीक है। ये सब कार्बोकेटायन से रिलेटेड, ये देखो ये वाले, ये इस टाइप के ऑर्थो मेटा पैरा पर ग्रुप लगा दें। बस आपको ये ध्यान रखना, एम इफेक्ट और एच इफेक्ट मेटा पर नहीं लगता है, ठीक। बाकी तो कर लोगे आप। रिंग पर अगर प्लस है तो एम लेना ही नहीं, कहीं पे भी एम नहीं लेना, रिंग पर अगर प्लस है तो, है ना, प्लस हो या माइनस हो, रिंग पर चार्ज है तो नहीं लेना। ये बॉन्ड एनर्जी रिलेटेड कॉन्सेप्ट है, लोकलाइज डीलोकलाइज, मतलब अच्छे से अपन ने सारा कवर कर लिया। प्रैक्टिस मैंने आपको बहुत सारे क्वेश्चन करा दिए, बहुत ही सारे, मतलब कितने कराए हैं यार, बहुत क्वेश्चन कराए हैं। चलो तो फिर मैं आपको एक बात और बोलना चाहता हूँ, जाते जाते आपको एक बात कहना चाहता हूँ। ये बात मेरे दिल में चौदह सितंबर से थी और आज मैं आपको कह देता हूँ। आप यहाँ पर आए और आपने हमसे स्टेबिलिटी ऑफ इंटरमीडिएट पढ़ा, उसके लिए सभी लोगों को बड़ा वाला thank you, thank you so much. ठीक है, बढ़िया से अच्छे तरीके से नोट्स बनाएंगे और स्टेबिलिटी ऑफ इंटरमीडिएट को खत्म कर देंगे। सारे क्वेश्चन आपसे बन जाएंगे, चिंता नहीं करो। हर टाइप का मैंने आपको कॉन्सेप्ट सिखा दिया है। इंडिविजुअल इफेक्ट जब हमने पढ़े थे बेटा, इंडिविजुअल इफेक्ट जब हमने पढ़े थे तब तो हमने किए ही थे, अब हमने सारे इफेक्ट को एक साथ मर्ज कर दिया, तो अब आपको कभी भूलना नहीं है। बीबीएस, उसके बाद एरोमेटिसिटी, फिर रेजोनेंस, फिर हाइपर, फिर इंडक्टिव। ये किसमें? कार्बोकेटाइन और कार्बेनाइन में। फ्री रेडिकल में क्या करोगे? रेजोनेंस, हाइपर, इंडक्टिव। ना तो इसमें बीबीएस होती है, ना ही इसमें आपका क्या एरोमेटिसिटी होती है। ठीक है, समझ गए कहानी पूरी अच्छे से? ठीक है, बढ़िया तरीके, देखो बढ़िया तरीके से नोट्स बनाओ, नोट्स आपके अच्छे होंगे ना, सब चीजें अच्छी हो जाएंगी जीवन में। बढ़िया आप नोट्स बनाया करो, जितने अच्छे आपके नोट्स होंगे उतना मजा आएगा आपको, क्योंकि जब आप नोट्स बना रहे होते हो ना तो उस टाइम पे आपको कई सारी चीजें रिवाइज हो जाती हैं। आप अगर कभी पीडीएफ नोट्स के भरोसे बैठ गए ना तो आप कुछ नहीं कर पाओगे, मैं सही बता रहा हूँ। आप, आप मतलब उसी में ही लगे रहोगे, सर आपने जो पढ़ाया उसके नोट्स मिलेंगे क्या? देखो नोट्स तो हम देंगे ही, वो आपके लिए सपोर्ट है, नोट्स आपके लिए सपोर्ट होता है, आप उसको प्राइमरी मत मान के चलो, आप उसको प्राइमरी मान लेते हो, नोट्स तो आ ही जाएंगे, हम क्यों लिखें। अगर तुम अभी से ही मेहनत करना छोड़ दोगे तो हो गया काम। फ्यूचर में भाई बहुत मेहनत करनी पड़ती है, हल्की फुल्की मेहनत नहीं होती। अगर आपको कोई बड़ा काम करना है तो बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, ठीक, अदरवाइज घर में बैठे रहो तो कोई मतलब ही नहीं है। इसलिए मेहनत करने से कभी पीछे नहीं हटना, कभी ये नहीं सोचना कि हमें सेकेंडरी पाथ लेना है, हमेशा प्राइमरी पाथ पर फोकस करो, और प्राइमरी पाथ है भैया मेहनत करना है, इसके अलावा कोई कुछ नहीं, मतलब आपको कोई बता ही नहीं सकता। जो खुद से मेहनत करोगे उसी से ही आप सीखोगे भाई, गलतियां करोगे, उठोगे, फिर गिरोगे, फिर उठोगे, उठ जाओगे। मतलब ऐसा है कि आप ये प्रोसेस चलती रहेगी। ऐसा नहीं होता है कि जिंदगी में इंसान एक बार गिरता है और फिर उठ के जाता तो ऊपर ही उड़ जाता है, ऐसा नहीं होता। गिरते हैं, उठते हैं, फिर चलते हैं, फिर गिरते हैं, फिर उठते हैं, फिर चलते हैं, यही तो लाइफ है, है ना। तो आपको मेहनत करना है, जितना आप मेहनत करोगे उतना ही आपको उसका रिटर्न मिलेगा। अगर आप किसी चीज में दो घंटा लगाओगे तो आपको दो घंटे का ही रिटर्न मिलेगा, अगर आप दो घंटा पढ़ाई करोगे तो दो घंटे का ही रिटर्न मिलेगा, उससे आपका एग्जाम क्वालिफाई नहीं होने वाला। उसके लिए आपको बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। अब आप ये मत कहना है कि सर कितने घंटे पढ़ने से काम हो जाता है। देखो तुम्हारे पास काम ही क्या है, तुम्हारे घर वाले तुम्हारा अंडे का ठेला लगवाते हैं, नहीं लगवाते ना। तुम्हारे घर वाले तुमको कहीं भेजते हैं कि जाओ बेटा कमा के लाओ, नहीं भेजते ना। तो क्या बचा तुम्हारे पास? तुम्हारी ज़िंदगी तो बहुत अच्छी है कि तुम्हारे पास कुछ भी मतलब एक्स्ट्रा काम करने के लिए नहीं दिया घर वालों ने। घर वालों ने बाकायदा तुम्हें अच्छे तरीके से एक फ़ोन दिलवा दिया जिसमें तुम पता नहीं क्या करते रहते हो, पढ़ाई के लिए फ़ोन दिलवाया था, कर कुछ और ही रहे हो। तो जो फ़ोन है ना तुम्हारे पास उसका यूज़ करो। ये भाई ये टाइम कभी लौट के नहीं आता है, मतलब समय निकलता जाता है, लौट के नहीं आता है फिर, ये ध्यान रखो, है ना। बढ़िया तरीके से पढ़ाई करो, सबसे बढ़िया चीज़ है, बढ़िया नोट्स बनाओ, रिवीजन करो, काम हो जाएगा, ठीक। एक ही काम घर वालों ने दिया है पढ़ने का, वही कर लो ढंग से। एक ही काम दिया है ना घर वालों ने पढ़ने का, वही कर लो। इसके अलावा जीवन में बाकी कुछ चीज़ नहीं होती, प्राइमरी मेहनत होती है, ठीक है। समझ गए बात को? मेहनत करो, अभी करो, आपको आगे भी करनी पड़ेगी। ऐसा नहीं कि ये एग्जाम निकल गया तो मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, और डबल करनी पड़ेगी, फिर चार गुना करनी पड़ेगी, करियर बनाने के लिए आठ गुना करनी पड़ेगी। मेहनत तो भाई करनी ही पड़ेगी, ये मेहनत से तो कुछ, उसके बिना तो कुछ होना ही नहीं है ना, मेहनत से ही सब कुछ होता है, ये ध्यान रखो, ठीक है। चलो मिलते हैं फिर अपन नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए ओके बाय।
पढ़ाई करते रहें। All the very best.